हेलो दोस्तों, मैं हूं ishan और delight मोटिवेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज आपके लिए मैं एक बहुत ही अच्छा सक्सेसफुल बनने के लिए एक success का एक फॉर्मूला लेके आया हूं कि five D's for success. अगर आप इस फॉर्मूले को अपने लाइफ में अप्लाई करते हो, आप अपने बिजनेस में अप्लाई करते हो, तो आपको success मिलकर रहेगी। लेकिन आपको इसे पूरी तरीके से सिस्टमेटिकली आपको उसे अप्लाई करना होगा, उस पर चलना होगा, चाहे कितनी भी कठिनाई आपको इसे फॉलो करना होगा, तभी आपको success मिलेगी। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और चैनल को Subscribe करके ही जाना। दोस्तों, सबसे पहला डी है फाइव डीज ऑफ success में सबसे पहला डी है डिजायर, यानी कि इच्छा। किसी भी काम को करने के लिए आप में अंदर डिजायर होनी चाहिए कि ये करना है, will power मजबूत होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कर सिर्फ करने के लिए नहीं करना है, अंदर से इच्छा होनी चाहिए, अंदर से हम will power होना चाहिए कि यार ये काम तो मुझे करना है और करके रहना है, उसके लिए भूख होनी चाहिए अंदर से आपको। तो डिजायर आपकी बर्निंग होनी चाहिए तो आपको काफी बेनिफिट मिलेगा। आपको डिजायर, बिना डिजायर आपको उस काम भी करोगे तो उसका कोई रिजल्ट नहीं आएगा। यानी कि success पाने के लिए सबसे पहला जो डी है वो है डिजायर। दूसरा है डायरेक्शन। आपने डिजायर तो बना ली, तो उसके लिए फिर डायरेक्शन भी आपका क्लियर होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि आपको जाना किधर है, किस रास्ते पे जाना है। ऐसा नहीं है कि आज आप गवर्नमेंट जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं, दो दिन बाद आप बिजनेस के लिए ट्राई कर रहे हैं, दो दिन बाद आप कुछ और के लिए ट्राई कर रहे हैं, तो, तो ये ऐसा डायरेक्शन अब चेंज नहीं होना चाहिए। आपकी जो डिजायर है और जो आपका जो डायरेक्शन है वो एक ही वे में जाना चाहिए कि यार मुझे आई ए एस बनना है तो फिर वो उसी में लग जाना है, मुझे बिजनेसमैन बनना है तो सिर्फ उसी में लग जाना है। ऐसा नहीं कि एक दिन ये, एक दूसरे दिन वो, ऐसा नहीं करना है। डायरेक्शन भी परफेक्ट होना चाहिए और ओवर क्लियर कट होना चाहिए कि मुझे इसी रास्ते पे चलना है चाहे कुछ भी हो जाए। तो ये डायरेक्शन भी आपका मजबूत होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, ये भी एक जरूरी चीज है। तीसरा है डिसिप्लिन। बिना डिसिप्लिन तो कोई भी इंसान कभी भी सफल हो ही नहीं सकता। आपने जब डायरेक्शन बना लिया, आपको पता है कि चलो इस रास्ते पे जाना है, फिर डिसिप्लिन बनाना पड़ेगा। डिसिप्लिन यानी कि आपका जो शेड्यूल्ड है वो आपको अगले दिन, पिछले दिन की रात को आपको पता होना चाहिए कि कल सुबह मुझे कितने बजे उठना है, कौन सा काम पहला करना है, कौन सा काम इंपॉर्टेंट है, कौन सा काम कम इंपॉर्टेंट है, किसे हाई प्रायोरिटी देनी है, किसे लो प्रायोरिटी देनी है। ये सारा शेड्यूल, ये सारा चीज आपकी क्लियर होनी चाहिए और इसी पैटर्न से आपको करना है। अगर आप डिसिप्लिन नहीं रखोगे, आप अपने आपको काम, जिस काम में आपको ज्यादा टाइम देना है वहां पे आप कम दे दोगे, जिसे इंपॉर्टेंस काम नहीं देना है उस काम को आप ज्यादा टाइम दे दोगे, तो फिर रिजल्ट नहीं आएगा। यानी कि आपको डिसिप्लिन करना है कि जब आपके काम खत्म हो जाते हैं वहां से निकल जाना है और टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए और डिसिप्लिन तरीके से ही अपने जो वर्क है, अपना जो पैटर्न है उसे फॉलो करना